आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ एक पहुती टेस्टी और यूनिक नाष्टा रेसिपी आज हम टमाटर से पहुती यमी नाष्टा बना कर त्यार करेंगे तो फिर देर किस बात की स्टार्ट काटें ये टमाटर से बनी हुई एक तम यूनिक रेसिपी तो सबसे पहले ये नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए टमाटर तो मैंने यहां ये पके हुए लाल टमाटर लिए हैं और टमाटर को अच्छे तरीके से आपको धोलेना है और टमाटर को धोने के बाद आपको इन्हें कट करना है तो इस तरीके से हम इसके गोल-गोल स्लाइस कट करेंगे टमाटर के इस स्लाइस आपको बहुत मोटे या पतले नहीं रखने हैं मीडियम साइस के स्लाइस कट करके त्यार करें अगर आप टमाटर थोड़े से टाइट लेंगे ना तो आसानी से ये स्लाइस कट जाएंगे बहुती कम समय में आसानी से बनने वाला नाश्टा है और इसके लिए आपको मार्केट से कुछ स्पेशल भी नहीं लाना घर में ही उपलब चीजों से आप इसे आसानी से बना सकते हैं और नाश्टा ऐसा है कि छोटे हो या बड़े घर में ये सबी को भाता है ये देखे इस तरीके की स्लाइस आपको कट करने हैं अगर आपने एक बार ये टमाटर का नाश्टा बना लिया ना तो सच में आपके बच्चे मार्केट का पीज़व अगरा खाना बिल्कुल भूल जाएंगे और ये ही टमाटर का नाश्टा खाना पसंद करेंगे तो यहाँ पर अब ये वाला हैसा हम हटा देते हैं अब ये मैंने दूसरा टमाटर लिया है इसे भी मैं सेम इसी तरीके से कट करूंगी और इसी तरह हम ये तीनों टमाटर कट करके रख लेंगे तो यहाँ पर टमाटर काट लिए हैं इन्हें अलग रख देते हैं और इसके लिए बेटर त्यार कर लेते हैं तो यह मैंने एक बोल लिया है और बोल में मैं डाल रही हूं बेसन मैंने यहाँ तीन चमच बेशन लिया है और इसमें अब मैं डालूँगी एक चमच चावल का आटा चावल का आटा डालने से इसमें अच्छा क्रिस्प आजाएगा अब इसमें जा रहे हैं कुछ मसाले तो एक चोथाई चमच नमक डाल दिया है एक चोथाई चमच लाल मिर्च पाउडर एक चोथाई चमच धनिया पाउडर एक चोथाई चमच जीरा और साथ में जारी एक बारी कटी हुई हरे मिर्च अब इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया सारी चीजों को अच्छी तरीकी से हमें मिक्स कर लेना है तो मैंने बेसन और सारे मसाले वगएर अच्छे से मिक्स कर लिए और अब हमें इसमें डालना है पानी तो पानी एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे पहले थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे गोलेंगे ताकि इसे जो बेसन है उसमें गुठलिया ना बने तो अब यह देखे मैंने एकदम बहुती बढ़िया बेसन गोल के त्यार कर लिया इसमें बिल्कुल भी गुठलिया नहीं है एकदम लंप सुरी है यह और अब हम इसम पतला बेटर त्यार करेंगे लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं करेंगे मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी अभी दिखा दूंगी कि देखे कुछ इस तरीके का बेटर में यह त्यार करना है और अब चलते हैं अगले प्रोसेस के और तो मैंने गैस पर एक पैन रखा है गैस हमने त्यार किया है वो हम इसमें डालेंगे पूरा बेटर नहीं डालना है अभी मैंने आधा बेटर डाला है और इसे अच्छे तरीकी से हम पैन में फैला देंगे पहुच जदा मोटी लेयर त्यार नहीं करना है वी इसकी यह देखे इसे हमने पैन में इस तरीके से फैला मगए we help to go weahe को सबभा है मैं दूबर हार रहे हुं साइब उपशा घुर्ट配 के अगsti के पास और छुली फे ठीन दीन है तो आप क्या करें कि इस के उपशा अब जो बेसन का बैटर हमने बचाके रखा था वह में इसके उपर डालेंगे तो टमाटर के उपर हमें यह बैटर डाल देना है और तो को अब हम इसे कवर करेंगे और लो टूम मीडियम फ्लेम पर इसे चार मिनट तक पकने देंगे तो कवर कर दीजिएंगे अब हम इसे open कर लेते हैं क्योंकि इसे cover करके पकते हुए 4 मिनट हो चुके हैं और अब ये देखिए जो नाष्टा है ना कहीं कहीं से इसका color change होगी है सूखा सा लग रहा है और कहीं कहीं गीला है तो अब हम इसमें एक चम्मस तेल डाल देंगे उपर की तरफ और इसे 1-5 मिनट तक ऐसे open पकने देंगे और 1-5 मिनट बाद अब हम इसे पलट देंगे बहुत ही आसानी से पलट जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगी सबसे पहले इसे सभी तरफ से इस तरीके से किनारों से हम लूस करेंगे और ये देखे अच्छी तरीके से निकल चुका है तो बस इसे हम पलट देते हैं तो इस तरीके से आपको इसे पलट देना है, ये देखिए कितना बढ़िया सिख के त्यार हो ना, कितना सुन्दा लग रहा है, तो बस पलट देते हैं इसे, ये देखिए क्या बढ़िया कलर आया ना नीचे से light golden brown, तो अब हम इसे हलका हलका सा इस तरीके से प्रेस करेंगे, और बस इसे अब हम फिर से 3-4 मिनट तक सिखने देते हैं, गैस का flame low to medium है, अब हम इसे cover करके पकाने की जरूरत नहीं है, ऐसे इसे पकने दे, इस तरह प्रेस करके सेखेंगे तो बहुत ही बढ़िया सिख के त्यार होगा, अब यहाँ पर इसे पकते हुए 3-4 मिनट फिर से हो चुके हैं, तो बस अब हम इसे निकाल लेते हैं, तो इसके लिए आप क्या करें, कि इसके उपर एक प्लेट लगाएं पैन के उपर, और फिर पैन को प्लेट में उल्टा कर दें, इसली यह निकल आएगा, यह देखिए, बहुत ही बढ़िया कितना सुन्दर लग रहा है जो को बेहत पसंद आएगा, क्योंकि बहुत ही जदा टेस्टी होता है यह, इस नाश्ता की सबसे खास बात यह है, कि इसे बनाने में टाइम नहीं लगता, और इसे बनाना बहुत ही आसान होता है, तो आप भी अपने घर पर यह टमाटर का नाश्ता जरूर ट्राइग कीज